2017 में जब दिल्ली की मार्केट्स की सीलिंग शुरू हुई, तब से आम आदमी पार्टी दिल्ली के दुकानदारों के साथ, दिल्ली के व्यापारियों के साथ संघर्ष में साथ खड़ी है। जिस दिन से डिफेंस कॉलोनी की ये पहली सीलिंग शुरू हुई थी, उसी दिन से आम आदमी पार्टी ने बार बार उसका पुरजोर विरोध किया था, बार बार इस मुद्दे को उठाया था कि ये जो सीलिंग हो रही है वो इलीगल तौर पे हो रही है। आम आदमी पार्टी के विधायक, आम आदमी पार्टी के नेता इस सीलिंग के खिलाफ सारे लोकल शॉपिंग सेंटर्स के जो दुकानदार हैं उनके साथ खड़े रहे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी शासित MCD ने सीलिंग को जल्द से जल्द करने में, दिल्ली के दुकानदारों को परेशान करने में, दिल्ली के व्यापारियों को परेशान करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी। दिसंबर 2023 में जब ये जुडिशियल कमेटी आदेश देती है कि जो सीलिंग हुई है वो गलत है और डीसीलिंग होनी चाहिए, उसके बावजूद भी डीसीलिंग की कार्रवाई नहीं शुरू हो रही। तो क्या बदल गया पिछले एक साल में? क्या बदल गया ऐसा कि आज जो कमिश्नर है MCD का, जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी तब तो उनका आदेश मानने को तैयार था MCD में, लेकिन आज जब आम आदमी पार्टी की सरकार है तो बात मानने को तैयार नहीं है। इसका जो असली कारण है, इसकी जो जड़ है, वो है जो अभी MCD एक्ट में अमेंडमेंट लाकर कमिश्नर का अपॉइंटमेंट पूरी तरह से केंद्र सरकार के हाथ में दे दिया गया है। तो भारतीय जनता पार्टी को पता था कि वो MCD में चुनाव हारने वाली है। जो 15 साल से वो पैसे की उगाही करते थे, जो MCD से पैसा कमाते थे, वो खत्म होने वाला है। इसीलिए उन्होंने इस एक्ट को अमेंड किया कि वो बैकडोर से MCD को चलाते रहे और जो उनके पैसे की उनको हवस हो गई MCD को उठाने से, जो MCD की उगाही करने से, MCD के माध्यम से, उसको वो किसी ना किसी तरीके से चालू रख सके। आज क्यों दुकानों को डीसील नहीं किया जा रहा? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी आज भी इन व्यापारियों से पैसे की उगाही करना चाहती है। वरना ऐसे कैसे हो सकता है कि मॉनिटरिंग कमेटी के आदेश पे सीलिंग हो जाए, लेकिन उसकी जो ऊपर जुडिशियल कमेटी बैठी है उसके आदेश पे डीसीलिंग ना हो।
डी सीलिंग तभी होगी जब ये व्यापारी भारतीय जनता पार्टी को पैसा पहुंचाएंगे, वरना तब तक भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार अफसरों के स्क्रू टाइट कर करके ये डी सीलिंग की प्रक्रिया नहीं होने देगी। ये है भारतीय जनता पार्टी के पैसे की हवस, ये है भारतीय जनता पार्टी की उगाही की कहानी कि वो किसी ना किसी तरीके से MCD का इस्तेमाल करके दिल्ली के लोगों से पैसा चूसना चाहती है।